साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है सच्चाई और ईमानदारी। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, पुरानी बात है, एक बढ़ई किसी गांव में काम करने गया, लेकिन वो अपना हथौड़ा साथ ले जाना भूल गया। उसने गांव के लोहार के पास जाकर कहा, मेरे लिए एक अच्छा सा हथौड़ा बना दो, मेरा हथौड़ा घर पर ही छूट गया है। लोहार ने कहा, मैं बना दूंगा, पर तुम्हें दो दिन इंतज़ार करना पड़ेगा। हथौड़े के लिए मुझे अच्छा लोहा चाहिए, लोहा कल मिलेगा। साध संगत जी, दो दिनों में लोहार ने बढ़ई को हथौड़ा बना कर दे दिया। हथौड़ा सचमुच बहुत अच्छा था। बढ़ई को उससे काम करने में काफ़ी सहूलियत महसूस हुई। बढ़ई की सिफारिश पर एक दिन एक ठेकेदार लोहार के पास पहुंचा। उसने हथौड़ों का एक बड़ा ऑर्डर लोहार को देते हुए ये भी कहा कि पहले बनाए हथौड़े से अच्छे हथौड़े बनाना। लोहार बोला, उससे अच्छा हथौड़ा तो अब नहीं बन सकता, क्योंकि जब मैं कोई चीज़ बनाता हूँ तो मैं उसमें अपनी तरफ से कोई कमी नहीं रखता, चाहे कोई भी बनवाए। धीरे धीरे लोहार की शोहरत चारों तरफ फैल गई। एक दिन शहर से एक बड़ा व्यापारी आया और वो लोहार से बोला, मैं तुम्हें डेढ़ गुना ज़्यादा दाम दूंगा, शर्त ये होगी कि भविष्य में तुम सारे हथौड़े केवल मेरे लिए ही बनाओगे, हथौड़ा बनाकर तुम दूसरों को नहीं बेचोगे। लोहार ने इनकार कर दिया और बोला, मुझे अपने इसी दाम में पूरी संतुष्टि है। अपनी मेहनत का मूल्य मैं खुद निर्धारित करना चाहता हूँ। अपने फ़ायदे के लिए मैं किसी दूसरे के शोषण का माध्यम नहीं बन सकता। आप मुझे जितने अधिक पैसे देंगे उसका दोगुना गरीब खरीदारों से वसूलेंगे। मेरे लालच का बोझ गरीबों पर पड़ेगा, जबकि मैं चाहता हूँ कि उन्हें मेरे कौशल का लाभ मिले। इसीलिए मैं आपका प्रस्ताव स्वीकार नहीं कर सकता। साध संगत जी, वो व्यापारी समझ गया कि सच्चाई और ईमानदारी महान शक्तियाँ हैं। जिस व्यक्ति में ये दोनों शक्तियाँ मौजूद हैं उसे किसी भी प्रकार का लालच अपने सिद्धांतों से नहीं डिगा सकता। इसीलिए हमारे व्यक्तित्व में सच्चाई और ईमानदारी ये दो गुण ज़रूर होने चाहिए। साध संगत जी, सदियों पहले भारत के किसी राज्य में एक सुयोग्य राजकुमार था। वो जल्द ही राजा बनने वाला था। राज्य की परंपरा के मुताबिक राजा बनने से पहले उसके लिए विवाह करना ज़रूरी था, किंतु वो राजकुमार किसी ऐसी लड़की से शादी करना चाहता था जो कि नेक और सच्ची हो। एक बुद्धिमान दरबारी ने उस राजकुमार को सलाह दी कि वो राज्य की सारी युवतियों को बुलाकर उनमें से अपने लिए सुयोग्य वधू का चुनाव करे। राजकुमार के महल में एक दासी थी।
जिसकी बेटी भी विवाह योग्य थी। जब उसने राजकुमार के विवाह के लिए की जा रही तैयारियां होते देखी तो उसका दिल बैठ गया, क्योंकि उस दासी की पुत्री भी राजकुमार से प्यार करती थी। जब उसने घर पहुंचकर राजकुमार के विवाह की खबर अपनी बेटी को दी तो वो ये जानकर हैरान हो गई कि उसकी बेटी भी स्वयंवर में आना चाहती है। उसने अपनी बेटी से कहा, बेटा तुम वहाँ जाकर क्या करोगी? वहाँ तो पूरे देश में से एक से एक बढ़कर एक सुंदर और धनी लड़कियाँ राजकुमार का वर्ण करने आएंगी। तुम राजकुमार से विवाह की इच्छा अपने मन से निकाल दो। दासी की बेटी ने कहा, माँ तुम चिंता ना करो, मुझे पता है कि राजकुमार मुझे नहीं चुनेगा, लेकिन माँ मुझे एक मौका तो दो, मेरे लिए यही बहुत बड़ी बात है। मैं जानती हूँ कि मेरी किस्मत में महल नहीं लिखे। स्वयंवर की रात को सभी नवयुवतियाँ महल पहुँची। वहाँ सैकड़ों सुंदर और धनी युवतियों का जमघट था। राजकुमार ने तब सभी युवतियों से कहा, मैं तुम में से प्रत्येक को एक बीज दूंगा। इस बीज से पौधा निकलने के छः महीने बाद जो युवती मुझे सबसे सुंदर फूल लाकर देगी, मैं उसी से विवाह करूंगा। वही इस राज्य की रानी बनेगी। सभी युवतियों को गमले में एक एक बीज रोप कर दे दिया गया। दासी की पुत्री को बागवानी या पौधे की देखभाल के बारे में कुछ पता नहीं था, फिर भी उसने बहुत धैर्य और लगन से गमले की देखभाल की। साध संगत जी, राजकुमार के प्रति उस दासी की बेटी के दिल में गहरा प्रेम था। वो आश्वस्त थी कि पौधे से निकलने वाला फूल बहुत सुंदर होगा। तीन महीने बीत गए, लेकिन गमले से कोई पौधा नहीं निकला। नौकरानी की बेटी ने सब करके देख लिया। उसने मालियों से और किसानों से बात की, जिन्होंने उसे बागवानी की कुछ तरकीबें बताई, लेकिन किसी तरकीब ने कुछ काम नहीं किया। गमले से कुछ नहीं उगा। इसमें छः महीने बीत गए। नियत दिन को अपने खाली गमले को लेकर वो दासी की बेटी राजमहल पहुंची। उसने देखा कि बाकी युवतियों के गमलों में बहुत अच्छे पौधे उगे थे और हर पौधे में एक अद्वितीय फूल खिला था। अंत में वो घड़ी आ गई जिसका सभी इंतजार कर रहे थे। राजकुमार दरबार में आया। उसने सभी युवतियों के गमलों को और फूलों को ध्यान से देखा। फिर राजकुमार ने परिणाम की घोषणा की। उसने दासी की बेटी की ओर इशारा करके कहा कि वो उसी से ही शादी करेगा। साध संगत जी, वहाँ उपस्थित सभी लड़कियों के परिवारजन इस बात पर नाराज होने लगे। उन्होंने कहा कि राजकुमार ने सुंदर फूल लेकर आई युवतियों की उपेक्षा करके उस युवती को चुना जो खाली गमला लेकर आई थी। राजकुमार ने सभी को शांत रहने का इशारा करते हुए कहा, केवल इसी युवती में इस राज्य की रानी बनने की योग्यता है, क्योंकि इसने सच्चाई और ईमानदारी का फूल खिलाया है। दरअसल जो बीज मैंने छः महीने पहले सभी युवतियों को दिए थे वो नकली और निर्जीव थे। उनसे पौधा उगकर फूल खिलना असंभव था। इसीलिए साध संगत जी, हमें भी हमेशा सच्चाई और ईमानदारी का पालन करना चाहिए, क्योंकि सच्चाई और ईमानदारी ही हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी दौलत होती है। पुरानी बात है, सऊदी अरब में बुखारी नाम के एक विद्वान रहते थे। वो अपनी ईमानदारी के लिए बहुत मशहूर थे।
एक बार वो समुद्री जहाज से लंबी यात्रा पर निकले। उन्होंने सफ़र में खर्च के लिए एक हज़ार दिनार रख लिए। यात्रा के दौरान बुखारी की पहचान दूसरे यात्रियों से हुई। बुखारी उनसे ज्ञान की बातें बताने लगे। एक यात्री ने उनसे नज़दीकियां कुछ ज़्यादा बढ़ा ली। एक दिन बातों ही बातों में बुखारी ने उसे दिनार की पोटली दिखा दी। उस यात्री को लालच आ गया और उसने उनकी पोटली हथियाने की योजना बना ली। एक सुबह उस यात्री ने जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया, हाय मैं मर गया, मेरा एक हज़ार दिनार चोरी हो गया। जहाज के कर्मचारियों ने कहा, तुम घबराते क्यों हो? जिसने चोरी की है वो यही होगा। हम एक एक यात्री की तलाशी लेंगे, वो पकड़ा जाएगा। यात्रियों की तलाशी शुरू हुई। जब बुखारी की बारी आई तो जहाज के कर्मचारियों और यात्रियों ने उनसे कहा, आपकी क्या तलाशी ली जाए, आप पर तो शक करना ही गुनाह है। ये सुनकर बुखारी बोले, नहीं, जिसके दिनार चोरी हुए हैं उसके दिल में शक बना रहेगा, इसलिए मेरी भी तलाशी ले ली जाए। बुखारी की तलाशी ली गई, लेकिन उनके पास से कुछ भी नहीं मिला। दो दिनों के बाद उसी यात्री ने उदास मन से बुखारी से पूछा, आपके पास तो एक हज़ार दिनार थे, वो कहाँ चले गए? बुखारी ने मुस्कुराकर कहा, उन्हें मैंने समंदर में फेंक दिया। तुम जानना चाहते हो कि मैंने ऐसा क्यों किया? क्योंकि मैंने जीवन में दो ही दौलतें कमाई हैं, एक ईमानदारी और दूसरा लोगों का विश्वास। अगर मेरे पास से दिनार बरामद होते और मैं लोगों से कहता ये मेरे हैं, तो लोग यकीन भी कर लेते, लेकिन फिर भी मेरी ईमानदारी और सच्चाई पर लोगों का शक तो बना रहता। मैं दौलत तो गंवा सकता हूँ, लेकिन ईमानदारी और सच्चाई को मैं खोना नहीं चाहता, क्योंकि ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी दौलत है। साध संगत जी, अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.